17 सितंबर को प्रधान मंत्री मोधी जी 75 साल के होंगे और मोधी जी ने टै कर लिया है कि अमित शाह जी को वो अपना वारिस बनाएंगे एक ही शक्स है जो कि उनके रास्ते का काटा बन सकते हैं वो है योगी अधितिनाथ जी अगर इनकी सरकार बनी तो दो महिने के अंदर यो एक रूल बनाया था कि भारते जंता पार्टी के अंदर और उनकी सरकारों में 75 वर्ष से उपर कोई भी व्यक्ति होगा तो उसको संगठन में और सरकार में किसी भी पद पे नहीं रखा जाएगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा और उसका सबसे पहले उस रूल के तहट आडवानी जी को और मुरली मनुहर जोशी जी को रिटायर किया गया था और उसके बाद तमाम यश्वन सिना जी सुमित्रा महाजन जी कई लोगों को यहाँ टिकेट नहीं मिली कई लोग जो पद पे बैठे हुए थे उनको पद से इस्तीफा दिलवा के उनको हटाया गया ऐसे कई सारे लोग हैं तो अब अगले साल 17 सितंबर को प्रधान मंत्री मोधी जी 75 साल के होंगे और मोधी जी ने टै कर लिया है कि अमित्शा जी को वो अपना वारिस बनाएंगे और अमित्शा जी अगले साल 17 सितंबर को देश के प्रधान मंत्री बनाने का उन्होंने टै किया है मौधी जी ने इसके उपर मोधी जी पिछले एक-दो साल से लगे भी हुन है है क्योंकि भारते जन्ता पार्टी के अंदर अमित्शाय जी के सांगे जो जो बाधाएं पैदा कर सकता था नेता एक-ध करके उन सब नेताओं को साइड कर दिया गया उनका पत्ता जो कि उनके रास्ते का कांटा बन सकते हैं वो है योगी अदित्यनाथ जी अब योगी अदित्यनाथ जी को इनोंने हटाने का पूरा मन बना लिया है और अगर इनकी सरकार बनी तो दो महिने के अंदर योगी जी को भी उत्तरपरदेश के सीम से हटा दिया जाएगा। पूरा करेंगे उन सब की भावनों की मैं कदर करता हूं क्योंकि अपने नेता के लिए जब भी ऐसी बात होती है तो सब लोग सामने आके बात करते हैं लेकिन बड़ी बात यह है कि मोदी जी ने ऐसा नहीं का कि मैं 75 साल पे स्टीफा नहीं दूंगा मैं रिटायर नहीं होंग तो मोदी जी इस रूल का फालो करेंगे यह पूरा यकीन है देश के लोगों को कि उन्होंने खुद रूल बनाया तो खुद फालो करेंगे दूसरी बड़ी बात जो हुई कि जब मैंने कहा कि योगी अदितनाथ जी को दो महीने में हटा दिया जाएगा इस पे अभी तक भ बग तै है कि योगी अदितनाथ जी को उत्तर परदेश के सीम पत से हटाये जाएगा